भाई और बेहनों, पहले की सरकारों और हमारी सरकार में एक बहुत बड़ा फर्क है। पहले की सरकारें गरीब को तरसाती थी, उसे अपने दप्तरों में चक्कर लगवाती थी। हमारी सरकार गरीब के पास खुद पहुँच रही है। हर योजना का लाब गरीब को मिले इसलिए अभ्यान चला रही है। आज हम सेक्चुरेशन की बात कर रहे हैं। यहने जन कल्यार की हर योजना का लाब शत्व प्रतिशत लाभारतियों तक कैसे पहुँचे। कोई भाई भती जाबात नहीं, कोई तेरा मेरा नहीं, इसको देना, इसको ने जना कुछ नहीं। जिसका हक है सबको देना। पक के घर सबको तेजी से मिले। गेस हो, बिजली कनेक्शन हो, पानी के कनेक्शन हो, आईश्मान भारत के तहट 5 लाग रुपे तक का मुप्ति इलाज हो। ये सबको तेजी से मिले। अच्छी सडकों, अच्छे स्कूल कालेज और अच्छे अस्पतालों तक सभी की पहुँच हो। गाउं गाउं आप्टिकल फाइबर तेजी से पहुँचे। हम इसके लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। आकिर हमें ये जल्दी क्यों है, इतनी अधिर्ता, इसके लिए क्यों है, इसके पीछे अतीत का एक बहुत बड़ा सबक है। ऐसी हर मुल्ट सुविधाओं को बीते अनेग दसों को तक लटकाए रखा गया। देश के एक बहुत बड़ी आबादी इनी मुल्ट सुविधाओं के लिए संगस करती थी। उसके पास बाकी चीजों के बारे में सोचने की फुरसत भी नहीं थी। इसलिए गरीबी हटाने के हर वादे, हर दावें वो सिरफ राजलीते के दाव हुआ करते थे, वो किसी के काम नहीं आए। सेना पती चाहे कितना भी जोज भरें, लेकिन अगर सैनिकों के पास लड़ाई के लिए मुल्ट सुविधाएं ही नहीं होगी, तो युद्ध जित पाना असंभव होता है। इसलिए हमने गरीबी को परास्त करने के लिए, गरीबी से बहार निकलने के लिए, हमने उन मुल्ट सुविधाओं से देश के हर नागरिक को तेजी से जोडने का निश्चे किया। अब सुविधाओं से युक्त होकर गरीब, तेजी से अपनी गरीबी कम करने के लिए प्रयास कर रहा है। और तो मैं कहूंगा, ये जो घर आपको दिया है न, वो सिरफ रहने, खाने, पिने, सोने की जगाह ऐसा नहीं है। मैं तो कहता हूँ, ये आपका घर एक ऐसा किला है, ऐसा किला है, जो गरीबी को गुसने नहीं देगा, और बच्ची खुची गरीबी है, उसको भी निकाल के रहेगा, ऐसा किला है आपका घर।